नमस्कार, hindi sahityawarta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। N T A U G C NET Hindi की परीक्षा दोस्तों बेहद करीब है और ऐसे में हर एक विद्यार्थी ये चाहता है कि उसकी परीक्षा और भी अच्छे तरीके से हो, उसमें कोई कमी ना रहे। दोस्तों आपकी तैयारियों को ही ज़्यादा निखार लाने के लिए और उसको बेहतरीन बनाने के लिए hindi sahityawarta चैनल हमेशा से प्रतिबद्ध रहा है और आगे भी इसी तरीके से महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरीज या महत्वपूर्ण वीडियो लेक्चर आपके लिए लाता रहेगा। तो आप दोस्तों hindi sahityawarta चैनल के साथ बने रहिए और इसके अंतर्गत हम अपना देखिए इकाई पाँच हिंदी कविता पढ़ रहे हैं और हिंदी कविता वाला जो हमारा इकाई है इसको हम प्रश्नोत्तरी के ज़रिए कर रहे हैं और इससे पहले हमने दो इसकी प्रश्नोत्तरियां कर ली हैं। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें चेक कर सकते हैं। इकाई पाँच हिंदी कविता के नाम से हमारी प्लेलिस्ट बनी हुई है। आज हम इसके पंद्रह प्रश्न और पढ़ेंगे और उन पंद्रह प्रश्नों से लगभग इतने ही प्रश्न, यूँ मान के चलिए कि पंद्रह से तीस प्रश्न आपके क्लियर हो जाएंगे इस वाली वीडियो लेक्चर से। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की। सबसे पहला प्रश्न है देखिए, सूर काव्य की श्रेष्ठतम विशेषता क्या है? सूरदास के संबंध में प्रश्न पूछा गया है कि इनके काव्य की सर्वाधिक विशेषता क्या है, सबसे ज़्यादा विशेषता क्या है भाई इनके चीज़ में? संयोग, वीरत्व, शांत या फिर वात्सल्य। तो देखिए सूरदास बेहद महत्वपूर्ण है और उनकी जो सबसे ज़्यादा विशेषता है देखिए वो है वात्सल्य। तो कहा यह जाता है कि सूरदास वात्सल्य का क्या है, सम्राट हैं वात्सल्य रस के, और वे वात्सल्य का क्या है कोना कोना झांक के आए हैं। तो ये बात भी किसके संबंध में कही जाती है, सूरदास के बारे में ही कही जाती है। तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए था विकल्प नंबर चार। अगर हम सूरदास के बारे में कुछ अन्य चीज़ें देखें तो इनकी तीन ही रचनाएं हैं, सुरसागर, साहित्य लहरी और सुरसरावली। तो ये तीन इनकी जो प्रमुख कृतियां मानी जाती हैं। और इसके साथ ही साथ सूरदास को हिंदी साहित्य में जो हमारा भ्रमर गीत परंपरा है देखिए उसका इनको क्या कहा जाता है, प्रवर्तक माना जाता है। ठीक है, तो ये कुछ एक चीज़ें सूरदास के बारे में हमें थोड़ी सी जानकारी इसकी होना ज़रूरी है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, तुम कौन धो पाटी पड़े हो लल्ला, मन लेहु पै देहु छटांक नाही, पंक्ति किसकी है? तो देखिए पंक्तियों वाले प्रश्न जो है बहुत महत्वपूर्ण होते हैं यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए, तो इस तरीके के प्रश्न बनने की संभावना रहती ही है। तो विकल्प है देखिए घनानंद, मतीराम, देव या फिर पद्माकर। तो ये जो पंक्तियां कही हैं देखिए ये कही हैं घनानंद जी ने, है ना। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर एक घनानंद। तो घनानंद के संबंध में देखिए ये जो दिल्ली के मोहम्मद शाह रंगीला थे, वहाँ के बादशाह, ठीक है, उनके दरबार में ये क्या थे, मीर मुंशी थे। तो कई बार ये प्रश्न भी पूछा जाता है कि किसके दरबार में ये थे, मीर मुंशी थे, तो वो थे मोहम्मद शाह रंगीला। और इसके साथ ही साथ देखिए जब इनको वहाँ से निकाल दिया गया था तो वो कहाँ पर चले गए थे, ये ये जो आपका वृंदावन जाकर निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे, वैष्णव, ठीक है, वैष्णव ये बन गए थे। तो ये वाला प्रश्न भी कई बार परीक्षा में पूछ लिया जाता है। तो ये थी थोड़ी सी जानकारी घनानंद के बारे में, और इनकी जो प्रेमिका थी उसके बारे में तो आप सब लोगों को मालूम ही है, सुजान, ठीक है, और प्रेम की पीर का कवि भी इनको कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए प्रश्न संख्या तैंतीस, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार किस रचना का एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न माना जाता है? तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। हालांकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये कथन भी है, ठीक है, कि जो ये रचना है वो हिंदी साहित्य में क्या है, एक रत्न मानी जाती है उसकी हर एक दोहे को। तो देखिए कौन सी वो रचना है, रामचरितमानस है, पद्मावत है, बिहारी सतसई है या फिर रामचंद्रिका है। तो सही जो उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर तीन देखिए, बिहारी सतसई। तो बिहारी सतसई के संबंध में ही शुक्ल जी ने ये बात कही है कि उसका हर एक दोहा एक क्या है, रत्न माना जाता है। तो इनका जो ये संपूर्ण अगर इस कथन की बात की जाए, कई बार हो सकता है कि इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि यह कथन किसका है। तो देखिए शुक्ल जी लिखते हैं कि श्रृंगार रस के ग्रंथों में जितनी ख्याति और जितना मान बिहारी सतसई का हुआ उतना और किसी का नहीं। इसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक एक रत्न माना जाता है। तो ये इनका संपूर्ण क्या है, कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का बिहारी सतसई के संबंध में, ठीक है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए कि किसने ये माना है कि जो बिहारी सतसई है उसका एक एक दोहा हिंदी साहित्य में एक रत्न के समान है। तो ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। तो दो प्रश्न बनने की संभावना यहाँ से ऐसी बनती है, प्रश्न से प्रश्न बनता है, ठीक है। तो इसलिए एक प्रश्न को अलग-अलग तरीके से भी आपको याद करना जरूरी होता है। तो सही उत्तर क्या था इसका, बिहारी सतसई। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, श्रृंगार रस का सार ग्रंथ किसे कहा गया है? राम रसायन, जगत विनोद, रसविलास या फिर श्रृंगार मंजरी। तो देखिए श्रृंगार रस का सार ग्रंथ ये प्रश्न पूछा गया है। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए विकल्प नंबर दो, जगत विनोद। तो जगत विनोद किसकी रचना है? यह है आपकी पद्माकर की, ठीक है ना। तो उनकी जो रचना है देखिए जगत विनोद, तो इस पर श्री इसको क्या कहा जाता है, श्रृंगार रस का सार ग्रंथ। हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए, तो इसको भी याद करना जरूरी है। अगला प्रश्न हम देख लेते हैं कि कौन सा युगम असंगत है? रसविलास देवकवि, व्यंग्यार्थ कौमुदी पद्माकर, श्रृंगार निर्णय भिखारीदास, रसराज मतिराम। तो देखिए गलत जो इसमें युगम है वो है आपका विकल्प नंबर दो, व्यंग्यार्थ कौमुदी। तो ये किसकी रचना है? ये है आपकी जो प्रताप शाही जी हैं उनकी रचना है ना, पद्माकर की ये नहीं है। देखिए यहाँ पर व्यंग्यार्थ कौमुदी है तो यह प्रताप शाही की। अगर यहाँ पर कविता कौमुदी होता तो वो किसकी थी? वो थी रामनरेश त्रिपाठी की। तो कुछ एक रचनाएं ऐसी होती हैं देखिए जो कहीं ना कहीं सिमिलर होती हैं, एक जैसी होती हैं, तो उनमें कंफ्यूज नहीं होना है। व्यंग्यार्थ कौमुदी प्रताप शाही और कविता कौमुदी किसकी है? यह है रामनरेश त्रिपाठी जी की। ठीक है, बाकी जितनी भी आपके युग्म हैं तीनों वो क्या हैं? सही हैं। तो सही उत्तर इसका होगा विकल्प नंबर दो, व्यंग्यार्थ कौमुदी वाला। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए, कामायनी के सर्गों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए इससे पहले भी हमने एक प्रश्नोत्तरी कर ली थी, तो वहाँ पर हमने कामायनी के जो ये सर्ग थे उनको याद करने की एक ट्रिक आपको बताई थी। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले है निर्वेद, दर्शन, आनंद, संघर्ष और रहस्य। तो इनमें से सबसे पहले कौन आना था? पहले और आखिरी को तो आप निकाल ही दीजिए, क्योंकि आखिरी जो सर्ग है देखिए कामायनी का वो कौन सा है? आनंद ही है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि दो या तीन में से किसको सही माने। तो इसको याद करने की ट्रिक मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ कि इनको पहले से ही याद किस तरीके से करते हैं। देखिए, बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। तो देखिए इस तरीके से इसको याद करना है, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा? बिल्कुल सही उत्तर होगा, संघर्ष, निर्वेद, दर्शन, रहस्य, आनंद। ठीक है, तो अगर आपको ये वाली ट्रिक अच्छी लग रही है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बस आपने इसको एक बार क्या करना है, याद कर लेना है कि बिना चिंता के आशा ने श्रद्धा से किया काम, वासना को आई लज्जा, कर्म को हुई ईर्ष्या, ईड़ा को आया स्वप्न, संघर्ष और निर्वेद का, दर्शन को रहस्य में आया आनंद। तो इतनी सी है ये, बस इसको आप इस तरीके से लयात्मकता के साथ थोड़ा सा याद कर लेंगे तो ये बहुत सिंपल है, साधारण है। दो तीन बार इसकी ट्राई करते रहेंगे तो सीख जाएंगे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हम देख लेते हैं, कामायनी को मानवता का रसात्मक इतिहास किसने कहा है? तो देखिए कामायनी बहुत महत्वपूर्ण रचना है जयशंकर प्रसाद की। तो इसके संबंध में अपने पीछे वाले लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि कामायनी को जो छायावाद का उपनिषद किसने माना था, तो वो थे शांति प्रिय द्विवेदी जी। लेकिन यहाँ पर प्रश्न पूछा यह गया है कि मानवता का रसात्मक इतिहास किसने कहा है? तो देखिए ये वाली बात कही है आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी जी ने। ठीक है, तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण कथन है कि किसने इसको मानवता का रसात्मक इतिहास कहा है। तो विकल्प नंबर एक इसका क्या होगा, सही उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, द्वंद्वात्मक भौतिकवाद किस काव्यधारा का आधार है?
तो देखिए विकल्प हैं नई कविता, प्रगतिवाद, समानांतर कविता या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए द्वंद्वात्मक भौतिकवाद, तो ये जो एक विचार है ये किसका है? ये है मार्क्स का, ठीक है। और मार्क्स को कौन लोग मानते हैं हिंदी साहित्य में? जो प्रगतिवादी हुए हैं वो। तो सही उत्तर होना चाहिए था इसका प्रगतिवाद, ठीक है। अब प्रगतिवाद के संबंध में देखिए एक चीज़ क्या कहा जाती है कि साहित्य के क्षेत्र में जो क्या है, जो प्रगतिवाद है, राजनीति के क्षेत्र में वही क्या है, मार्क्सवाद है। तो प्रगतिवादी क्या मानते थे कि द्वंद्वात्मक भौतिकवाद है, ठीक है। तो ये आधार किसका है? प्रगतिवादी कविता का ही आधार है। विकल्प नंबर दो इसका क्या होगा? सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझे भ्रम होता है कि प्रत्येक वाणी में महाकाव्य पीड़ा है, यह पंक्ति किसकी है? सबसे पहली बात तो ये आती है कि ये वाली पंक्तियाँ किस कविता से ली गई हैं। तो देखिए जो भी हमारा पाठ्यक्रम है उसमें हमें जितनी कविताएँ लगी हैं, आधुनिक कविताएँ खासकर, उनको एक बार अगर हम रीड कर लेंगे, उनकी कुछ एक पंक्तियाँ बहुत ज़रूरी हैं, है ना। कई बार ऐसा होता है कि हमें डायरेक्ट पंक्तियाँ पूछ ली जाती है और हमने अपने जो पाठ्यक्रम की कविताएँ हैं उनको ही नहीं पढ़ा होता है। तो एक बार एटलीस्ट उनको पढ़ के जाएँ, हो सकता है कि पंक्तियाँ ही पूछ ली जाएँ कि ये पंक्तियाँ किस रचना से ली गई हैं। तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि मुझे भ्रम होता है कि प्रत्येक वाणी में क्या है, महाकाव्य पीड़ा है। तो ये वाली हैं जो आपका मुक्तिबोध की कविता है, देखिए अंधेरे में, वहाँ से ये ली गई हैं, ठीक है। तो विकल्प नंबर दो इसका सही होगा। तो ये है अंधेरे में, और अंधेरे में जो रचना है मुक्तिबोध की। क्लियर है। नेक्स्ट प्रश्न है, देखिए सही क्रम में रखिए। तो देखिए क्रमानुसार प्रश्न हर एक वीडियो में मैंने आपको बताए हुए हैं, एक या दो प्रश्न मैंने इस तरीके से रखे हैं, ठीक है। तो ये भी ज़रूरी है और बहुत सारे विद्यार्थी क्या होते हैं कि इन्हीं प्रश्नों में फंस जाते हैं, ठीक है। तो इनको याद करने के लिए भी थोड़ा सा समझ के याद करना, कि चीज़ों के साथ रिलेट करके पढ़ना, तब ज़्यादा अच्छे तरीके से ये याद रह सकती हैं। अदरवाइज़ तो ऐसा है कि इनको जितना ज़्यादा आप पढ़ते रहेंगे, जितना ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे, उतने आती रहेंगी, ठीक है। सबसे पहले देखिए कुरुक्षेत्र, तो कुरुक्षेत्र लिखी थी 1946 में। रश्मिरथी की अगर बात करें तो रश्मिरथी की रचना की थी उन्नीस सौ बावन में, ठीक है। उर्वशी 1961, जबकि आत्मा की आंखें जो है ये उन्नीस सौ चौंसठ में रची गई है। तो देखिए ये जो सारी की सारी रचनाएं किसकी हैं, रामधारी सिंह दिनकर की। तो दिनकर कैसे कवि थे? ये थे राष्ट्रीय राष्ट्रवादी कवि, ठीक है। तो ये भी कुछ एक चीज़ें हैं, महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, कुरुक्षेत्र, रश्मिरथी, उर्वशी और आत्मा की आंखें। तो विकल्प नंबर एक ही इसका क्या होना था, सही उत्तर होना था, ठीक है। रश्मिरथी और उर्वशी हमारे पाठ्यक्रम में भी शामिल हैं, इनकी जो रचनाएं हैं, ठीक है। तो इनको ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए असंगत कथन बताइए। निराला को हिंदी में मुक्त छंद का प्रवर्तक माना जाता है। सही बात है कि निराला को हिंदी में क्या माना जाता है, मुक्त छंद का प्रवर्तक। फिर है निराला ओज, औदात्य और विद्रोह के कवि हैं, तो ये वाली बात भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है देखिए अनामिका की भूमिका में निराला ने लिखा है मनुष्य की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है। तो ये वाली जो पंक्ति है देखिए ये बिल्कुल गलत है। क्यों?
मनुष्य की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है, ये बात तो निराला ने कही है, लेकिन ये इन्होंने अनामिका की भूमिका में न लिखकर कहाँ पर लिखी है, ये कही इन्होंने परिमल की भूमिका में। ठीक है, वहाँ पर इन्होंने लिखा है कि मनुष्य की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होती है। तो देखिए यहाँ से प्रश्न इस तरीके से बन सकता है कि ये पंक्तियाँ किसकी हैं, तो ये हैं निराला की। ठीक है, चौथी जो पंक्ति है देखिए, निरालाकृत सरोज स्मृति को हिंदी का श्रेष्ठतम शोक गीत माना जाता है या सर्वश्रेष्ठ शोक गीत माना जाता है और प्रथम शोक गीत भी माना जाता है। तो ये वाली पंक्ति भी क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसलिए विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, गलत उत्तर होगा। अनामिका की भूमिका में ना होकर यहाँ पर क्या होगा, परिमल की भूमिका। ठीक है, तो तीन इसका क्या है, गलत होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, शुक्ल के अनुसार सच्ची उमंग के कवि कौन थे? घनानंद, बोधा, आलम या फिर ठाकुर। तो देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हर एक काल के बारे में, हर एक जो हमारे साहित्यकार हुए हैं उनके बारे में, रचनाकारों के बारे में कुछ ना कुछ चीज़ें ज़रूर कही हैं। तो एक वीडियो में आपके लिए दोस्तों पूरे के पूरे आचार्य शुक्ल के जो कथनों की लेकर आऊँगे, जिसमें हम लगभग सौ इनके जो कथन होंगे शुक्ल के, उनके बारे में चर्चा करेंगे एग्जाम से पहले। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए शुक्ल के अनुसार सच्ची उमंग के कवि कौन थे, तो ये भी इनके कथन से ही एक प्रश्न उठाया है मैंने। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर चार, ठाकुर। तो ठाकुर के संबंध में इन्होंने कहा था कि ये क्या है, सच्ची उमंग के कवि हैं। तो पूरा कथन इनका मैं आपको सुनाता हूँ। ये कहते हैं कि ठाकुर बहुत ही सच्ची उमंग के कवि थे, इनमें कृत्रिमता का लेश नहीं है, न ही कहीं व्यर्थ का शब्दाडंबर है और न कल्पना को और न कल्पना की झूठी उड़ान और न ही अनुभूति के विरुद्ध भावों का उत्कर्ष। तो देखिए ये बात इन्होंने कही है ठाकुर के संबंध में। आप चाहें तो वीडियो को एक बार रिवर्स करके फिर से इसको सुन सकते हैं कि इन्होंने ठाकुर के संबंध में क्या बात कही है। चलिए प्रश्न नंबर तैंतालीसवां देख लेते हैं। नागार्जुन की रचना नहीं है। मनुष्य हूँ, कालिदास, अकाल दर्शन, बांधो न नाव इस ठाव बंधु। तो देखिए जो नागार्जुन की रचनाएं नहीं हैं वो कौन कौन सी हैं, विकल्प नंबर तीन और विकल्प नंबर चार। अकाल नाम से इनकी रचना है लेकिन वो है अकाल और उसके बाद, जबकि अकाल दर्शन किसकी है, ये है सुदामा पांडे धूमिल जी की। बांधो न नाव इस ठाव बंधु, तो ये किसकी है, ये है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की कविता। ठीक है ना, तो पहली की जो दो कविताएं हैं ये किसकी हैं, नागार्जुन जी की ही हैं, मनुष्य हूँ और कालिदास। ठीक है, नेक्स्ट की तीसरी और चौथी जो है ये इनकी रचनाएं नहीं है। अगला प्रश्न है देखिए, असत्य कथन बताइए। रश्मिरथी प्रबंध काव्य का कथानक रामायण से लिया गया है। तो ये वाला कथन क्या है, बिल्कुल गलत है, असंगत है, है ना। तो रश्मिरथी प्रबंध काव्य का जो कथानक है वो किससे लिया गया है, देखिए वो लिया गया है महाभारत से।
ठीक है, नेक्स्ट है, इसमें राम के चरित्र को आधुनिक मानववाद के प्रकाश में उद्घाटित किया गया है। तो ये वाला कथन भी क्या है, गलत है। क्यों? क्योंकि इसमें राम के चरित्र को नहीं बल्कि किसके, जो कर्ण के चरित्र को आधुनिक मानववाद के प्रकाश में उद्घाटित किया गया है। ठीक है, रश्मिरथी में। नेक्स्ट आता है, रश्मिरथी का प्रकाशन वर्ष 1961 है। तो ये वाली पंक्ति भी क्या है, गलत है। तो रश्मिरथी का जो रचना वर्ष देखिए कब है, यह है उन्नीस सौ बावन। इससे पहले ही हमने इस प्रश्न को किया था। ठीक है, फिर आता है दिनकर जी को ज्ञानपीठ पुरस्कार इसी कृति पर मिला है। तो देखिए दिनकर जी को जो ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है वो रश्मिरथी को न मिलकर किस पर मिला है, इन्हें उर्वशी पर मिला है उन्नीस सौ बहत्तर में। ठीक है, तो ये वाले जो कथन थे देखिए चारों के चारों क्या हैं, असंगत हैं, गलत हैं। ठीक है ना, तो जो जो चीज़ें थी वो मैंने आपको बता दी कि सही चीज़ें इसमें क्या थी। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, आज का आखिरी प्रश्न है ये, सत्य कथन बताओ। तो देखिए पहले असत्य थे और अब क्या है, यहाँ पर सत्य कथन बताने हैं। अभिशप्त केकई साकेत में वात्सल्यमयी माँ के रूप में चित्रित की गई हैं। तो ये वाली पंक्ति क्या है, बिल्कुल सही है कि केकई जो अभिशप्त थी वो साकेत में कैसी है, एक वात्सल्यमयी माँ के रूप में चित्रित की गई है। दूसरी पंक्ति है देखिए, साकेत शब्द मूलतः पाली भाषा का शब्द है जिसका अर्थ अयोध्या है। ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि साकेत का जो मूलतः क्या है, पाली भाषा का शब्द है और अयोध्या इसका अर्थ है। तीसरी पंक्ति है साकेत की रचना। साकेत रचना की जो मूल प्रेरणा है हजारी प्रसाद द्विवेदी के लेख कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता से मिली। तो देखिए ये वाली जो पंक्ति है ये आदि सत्य है, आदि असत्य है। इसकी जो प्रेरणा है वो कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता, ये जो लेख है इससे तो मिली है, लेकिन ये किसके द्वारा लिखा गया है, ये है महावीर प्रसाद द्विवेदी का, न कि हजारी प्रसाद द्विवेदी का। ठीक है, तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, गलत है। अगली पंक्ति देखिए, डॉक्टर नगेंद्र ने साकेत को जनवादी काव्य कहा है। तो ये बात भी बिल्कुल सत्य है कि जो डॉक्टर नगेंद्र थे उन्होंने साकेत को जनवादी काव्य कहा है। तो विकल्प नंबर तीन इसका क्या होगा, गलत होगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी की जगह अगर महावीर प्रसाद द्विवेदी होता तब ये वाली पंक्ति भी सही होनी थी। तो इसमें से जो तीन पंक्तियां हैं वो सत्य हैं, जबकि एक पंक्ति इसमें क्या है, असत्य है। ठीक है, ये थे दोस्तों इकतीस से लेकर के पैंतालीस प्रश्न। अगर इन प्रश्नों में आपको कुछ डाउट्स हैं या आपको लगता है कि किसी प्रश्न का उत्तर मैं गलत बता रहा हूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।